Amazon से लेकर Netflix तक कौन सी कमपणी क्या काम करती है ये तो हम सबी अच्छे से जानते हैं Nokia और LG का नाम सुनते ही आपके दिमाग में क्या आता है? सबी का जवाब होगा Mobile Phone लेकिन ऐसा नहीं है और इसी तरह LG का नाम सुनते ही TV और Fridge तो Colgate Company का नाम सुनते ही आँखों के सामने toothpaste की तस्वीरें चलने लगती हैं लेकिन दुनिया की इन मशूर कमपणियों ने अपनी शुरुआत कैसे की थी इसके बारे में आज भी लोगों को नहीं पता साल 2005 में जब YouTube की शुरुआत हुई थी तभी एक डेटिंग प्लाटफॉर्म हुआ करता था उस समय लोग अपने ड्रीम पार्टनर के बारे में वीडियो बनाते थे और फिर उसे YouTube पर अप्लोड करते थे इसके बाद लोग वीडियो देखकर अपना पार्टनर चुन लेते थे लेकिन YouTube आज दुनिया का सबसे बड़ा वीडियो शेरिंग प्लाटफॉर्म है टेलीकॉम सेक्टर की दिगज कमपणी नोकिया की शुरुआत 1865 में हुई थी आज भले ही नोकिया फोन के लिए दुनिया भर में जानी जाती हो लेकिन शुरुआत में नोकिया पेपर मिल चलाती थी इसके बाद इस कमपणी ने कई अन्य बिजनस में भी हाथ आजमाया आखिर कार 1960 में नोकिया ने टेलीकॉम इंडस्ट्री में एक कदम रखा और तब से लिका राज तक नोकिया इसी फिल्ड में है जेफ बेजोज ने 5 जुलाई 1994 को अमेजोन की शुरुआत की थी तब इस साइट पर सिर्फ किताबे ही बेची जाती थी साल 1998 के बाद इससे दूसरी चीज़े भी जुड़नी शुरू हुई और आज अमेजोन दुनिया की सबसे बड़ी e-commerce कमपणी बन चुकी है आज आप अमेजोन पर कपड़ों से लीकर foodwear तक और appliances से लीकर furniture तक सब कुछ online ही खरीद सकते हैं दुनिया की प्रसिद electronic company LG की शुरुआत 5 जैनवरी 1947 को साउट कोरिया में हुई थी शुरुआत समय में ये company hygiene और beauty product बनाती थी इसके बाद सन 1958 से company ने electronic products बनाना शुरू किया और आज अपने छेतर की दिगज कमपणीयों में शामिल है दुनिया के नमबर वन OTT प्लाटफॉर्म Netflix की शुरुआत 29 अगस 1997 को हुई थी Netflix शुरू में डाक के जरीय रेंट पर DVD देने का काम करती थी लगबग एक दशक बाद इसने अपना business model बदला और आज ये online streaming की सबसे बड़ी कमपणीयों के लिस्ट में टॉप पर है तूथपेस्ट और oral hygiene product बनाने वाली कमपणी कोलगेट की शुरुवात 1806 में हुई थी कोलगेट कमपणी शुरुवाती समय में साबुन और मुम्बत्यां बनाती थी मगर 1873 के बाद इसने oral hygiene product जैसे तूथपेस्ट, तूथब्रश, mouthwash और dental floss बनाने की शुरुवात की और फिर 1974 में इसका नाम ITC Limited कर दिया गया शुरुवात में ये तंबाको और सिगरेट बेशने की बिजनेस में थी आज ये FMCG यानि के fast moving consumer goods, hotel, paper board, education और lifestyle category की दिगज कमपणी मानी जाती है दुनिया के मशूर digital printing company Xerox की शुरुवात 18 April 1906 को अमेरिका में हुई थी Xerox शुरुवात में photographic paper और photographic का सामान बनाती थी साल 1969 में पहली बार company ने Xerox 914 मशीन बनाई और photocopy की सबसे बड़ी company बन गई आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगर आज किस एपिसोड में आपने कुछ नया जाना हो, तो वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ शेयर जरूर करें और अगर आप चाहते हैं हम आपके भेजियोए facts पर वीडियो बनाएं, तो आप अपने facts कमेंट में लिख सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल अंसुना ग्यान को सबस्क्राइब करें